नमस्कार दोस्तो आजम बात करेंगे भारत के पहले परमवीत शक्र से सम्मानित किये जाने वाले मीजर सौमनाच शर्मा के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं इस कहानी की शुरूआत होती है 31 जनवरी 1923 में जब इमाचतर प्रदेश के कांगरा जीले में मेजर सौमनाच शर्मा का जन्म हुआ इनके पिता का नाम अमरनाच शर्मा है जो की सेना में मीजर थे और इनकी माधाजी का नाम सरस्वती शर्मा इसके अलावा इनके बड़ी भाई और इनकी बहन भी ब्रेटिश इंडन आर्मी में थे मीजर सौमना शर्मा ने अपनी स्कूल की पढ़ाई उत्राखंत के नैनिताल में स्थित शेर्वूर्ड कॉलेज से पूरा किया जिसके बाद वो 22 वरवरी 1942 में ब्रिटिश इंडियन आर्मी के 19 वी हैधराबाद रेजिमेंट के 8 वी बटैलेंड में कमिशन्ड हुए जिससे आगे चलकर इंडियन आर्मी के खुमाओ रेजिमेंट के 4 वर्टैलेंड में कन्वर्ट कर दिया गया मीजर सौमना शर्मा 2 वर्ल वर में जैपनीस के खिलाफ बर्मा में भी लड़े थे और उस समय उन्होंने करनल के एस थीमिया के कमांड में सर्फ किया था जो कि आगे चलकर 1957 से 1961 तक चीफ आफ आर्मी स्टाफ भी रहे थी और इसी लड़ाई में उन्होंने अपने आदम बे साहस और वीर्टा का परिचय दिया जिसके लिए उन्हें बर्मा स्टार से भी सम्वालित किया गया था और फिर आजादी के बाद 22 अक्टोबर 1947 में कश्मीर को लेकर वारत पाकिसान का पहला युद्ध हुआ जिसे फर्स कश्मीर वार भी कहा जाता है और इस तड़ाई में तैनात रहने के लिए मेजर सम्वनाशर्मा के गुमाव रेजिमेंट के चौती बटलिन को कमिशन किया गया और आपको बता दे कि उस समय मेजर सम्वनाशर्मा के लेफ्ट हैंड पर प्लास्टर लगा हुआ था क्योंकि कुछ समय होकी खेलते दोरान उन्हें कहीं चोटे आई थी लेकिन इसके बावजूद भी मेजर सम्वनाशर्मा ने असिस्ट किया कि वो कॉम्बैट में अपनी टीम के साथ ही रहेंगे और 3 नवेंबर को पैट्रोलिंग ड्यूटीज के लिए मेजर सम्वनाशर्मा की टीम को बदगाओ एरिया में डिपलॉई किया गया और वहाँ अपनी ड्यूटी देते समय वहाँ के एक लोकल घर से पाया राया लेकिन मेजर सम्वनाशर्मा के पास काउंटर फायर करने के लिए औरर्स नहीं थे और ऐसा इसलिए था कि कोई इन्नोंचन जिमिलन ना मारा जाया लेकिन तभी अचानक से करीब 700 के आसपास घुसपैटिये बदगाओ में बढ़ने लगे और फिर इन गुसपैटियों ने मेजर सम्वनाशर्मा की पुरी टीम को चारो तरफ से घेर लिया और उन पर हेवी फायरिंग चुरू कर दिया और इसी फायरिंग में मेजर सम्वनाशर्मा की टीम को कफी casualties भी आई बगर इसकी बावजूद भी उन्होंने अपना position नहीं चोड़ा और गुसपैटियों का ददकर सामना करते रहे और इसी बीच एक गुसपैटिये ने उन पर तोप के गोले से वार किया जिसे मेजर सम्वनाशर्मा मात्र 24 साल की उम्र में वीर गती को प्राप्त हो गया प्राप्त प्राप्त